नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी मैं हज़ारीबाग़ के उस छात्र के घर पर हूं जो यूक्रेन में मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए गया है और अभी उस युद्ध की विभीषिका में वहां फंसा हुआ है। परिजन तो परेशान हैं ही, बात भी हुई है तुषार से। तुषार हज़ारीबाग़ के इस नवाबगंज इलाके का रहने वाला है और तीन साल पहले वो मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए वो वहाँ पे गए थे। आ, कितनी दिक्कत हो रही है, कुछ बातचीत हो पाई है तुषार से?
हाँ, बातचीत हो रही है, व्हाट्सअप कॉल में बातचीत हो रही है। वो बहुत परेशान है वहाँ पर। वहाँ सब जो है सो उसको खाने पीने का सामान नहीं है उसके पास में, ना एटीएम से पैसा निकल रहा है और बिजली भी वहाँ पर जो है सो दो दिनों से समाप्त हो गया है। बिजली नहीं रहने के चलते ठंडा प्रदेश है, ठंडा प्रदेश माइनस तीन डिग्री डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है वहाँ का। और वैसा स्थिति में ठंडा से भी जूझ रहा है, भूख से भी जूझ रहा है और डर से भी जूझ रहा है। बहुत परेशानी में है हमारा बच्चा वहाँ। जितना जल्दी हो सके हम चाहते हैं कि हमारा बच्चा हमारे पास आ जाए।
युद्ध का जो ये जो उसके पहले की कुछ समय तो मिला था या बचा था, वैसी स्थिति क्या हो गई थी वहाँ की वो वापस नहीं आ पाया या आना नहीं चाह रहा था या समझ नहीं पाया कि ये विकट परिस्थिति होगी?
वहाँ के जो इन लोगों के जो प्रोफेसर लोग हैं जो पढ़ाते थे, उन लोग से इन लोग हमेशा संपर्क में रहा। उन लोग का ये कहना था कि ऐसी स्थिति बार बार होती रहती है, हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, युद्ध नहीं होगा, आप लोग विचलित मत होइए, आराम से यहाँ पर पढ़िए। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ थी कि उन लोगों का जो क्लास है वो ऑफलाइन नहीं था, ऑफलाइन था, ऑनलाइन नहीं हो रहा था। तो इन लोग सोचा कि अगर ऑनलाइन नहीं होगा, हम लोग घर चले जाएंगे तो हम लोग की पढ़ाई भी छूट जाएगी, हो सकता है एक साल का समय भी बैक हो जाए। तो ऐसा स्थिति में इन लोग चाहा कि ठीक है तो देख लेते हैं। इन लोग को ये समझ में नहीं आ रहा था कि युद्ध हो ही जाएगा। फिर भी इन लोग कोशिश कर रहा था वहाँ से टिकट के लिए। टिकट भी मेरा बच्चा लिए हुए, जिसका दो मार्च को मेरा टिकट था, वहाँ टिकट नहीं मिल रहा था। टिकट भी जो है सो बहुत ब्लैक में मिल रहा था। ब्लैक टिकट हम लोग वहाँ पर चालीस हज़ार रुपये में टिकट बुक करवाए। दो तारीख को प्लेन का टिकट था और इसी बीच में जो है सो युद्ध छिड़ गया। युद्ध छिड़ने के चलते वहाँ जो है सो एयरपोर्ट भी सबको उड़ा दिया गया है।
तो एम एम्बेसी से कुछ स्पष्ट निर्देश नहीं था कि या पहले नहीं आया था कुछ कि आप लोग निकल आइए, स्थितियाँ खराब हो रही। मान लीजिए कि यूनिवर्सिटी या छात्र को समझ में नहीं आया, कम से कम देश यहाँ से तो एम्बेसी को तो कुछ होना चाहिए, कुछ आया था।
हम लोग यहाँ से टीवी का यहाँ यहाँ जो समाचार था उसको देख करके उससे संपर्क बार बार कर रहे थे, हमेशा संपर्क में थे। लेकिन वहाँ के लोग जो है सो इन लोगों को कंफ्यूज कर दिए। बोले कि ऐसा बार बार होते रहता है, आप लोग को हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग आराम से क्लास कीजिए। और जब हम लोग जगह जब तक जब तक तो वहाँ टिकट नहीं मिलने लगा प्लेन का। जब टिकट मिला तो दो तारीख को टिकट मिला, तब तक युद्ध छिड़ गया। इसी बीच में वो फंस गया वहाँ।
क्या क्या उनकी माँ हमारे साथ, तुषार की माँ हमारे साथ है, क्या कहेंगी, क्या यहाँ पे कुछ बात किसी से हो पाई है कुछ इस ये में, या तुषार ने कुछ कहा है इधर आपसे बात हो पाई?
तुषार से तो बात हो रही है और यहाँ किसी से ही बात नहीं हुआ अभी।
क्या बोला तुषार ने?
तुषार ने बोला कि वहाँ पे बिजली कट गई है, इसके कारण वहाँ ठंडा है तो परेशानी हो रही है और गैस भी अब ख़त्म होने वाला है तो गैस भी अगर हम लोग के पास थोड़ा बहुत खाना भी बचा हुआ तो हम लोग खाना बना नहीं पाएँगे, क्योंकि गैस अब ख़त्म होने वाली है।
तो और कितने लड़के हैं साथ में? सबकी तकलीफ तो यही होगी।
ये लोग साथ में फ्लाइट में उसमें पाँच लड़का है, पाँच साथ में है और ये लोग फिर और लोग अलग अलग है सब लोग।
कितने? तो आस पड़ोस से कुछ खाने पीने का क्या सामान का कुछ व्यवस्था कुछ
और नहीं, वहाँ नहीं, उन लोग का भाषा समझ में नहीं आता है, वहाँ खाने पाने आस पड़ोस से कोई सहायता नहीं मिलेगा।
नहीं है? कितने दिन का खाना पीना कुछ है? कुछ इस बात हो पाई है कि कैसे तत्काल, ये तो फिर तत्काल राहत होना चाहिए, ये तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा।
एक दो दिन का खाना उन लोग के पास बचा हुआ है, चावल दाल ये सब, और गैस ख़त्म होने के कारण वो बना भी नहीं पाएगा, वो लोग खाना वो भी नहीं खा पाएगा, ऐसा स्थिति है वहाँ पे, वही बताया उसने।
तो यहाँ सरकार से कुछ कहेंगे?
सरकार से यही मेरा कहना है कि वहाँ से जल्दी से जल्द मेरा बच्चा को घर घर वापस ला ला दिया जाए, बस यही गुजारिश है मेरा कि मेरा बच्चा घर आ जाए सुरक्षित।
एक माँ की तो यही पुकार है कि बस किसी तरह से जल्द से जल्द उनका जो बेटा है वो वापस आ जाए। तुषार से बात बातचीत और <clears throat> जो परिजन है उनसे बातचीत पर यह है कि जो भोजन है उन लोगों के पास जो रसद है वो बहुत कम है। एक सप्ताह से तीन चार दिन तक का ही खाना है और जो स्थितियां हैं वो लगातार बिगड़ रही हैं। बिजली अब नहीं है, तो जब बिजली नहीं रहेगी, गैस नहीं रहेगा, तो स्थिति क्या हो सकता है ये समझ आसानी से समझा सकता है। तो अब लोगों की निगाहें सरकार पर हैं कि वो किस तरह से जो भारत के लोग हैं, जो छात्र हैं वहाँ, उनको स्वदेश वापस ला ला पाती है। विस्मय अलंकार लगातार डॉट इन के लिए।
और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।